बच्चों, आज का हमारा वीडियो GNM nursing और bsc nursing के बीच का डिफरेंस बताना है। आज मैं इन दोनों के बीच में क्या अंतर है, यानी कि GNM nursing और bsc nursing, एक एक करके मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद आप खुद डिसाइड कर लोगे कि इन दोनों में कौन बेस्ट है। वैसे आपको कुछ ना कुछ तो इनके बारे में जरूर पता होगा, अगर नहीं पता है तो वीडियो लास्ट तक देखो, उसके बाद आप खुद डिसाइड कर लोगे कि आपके लिए क्या सही है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और जानते हैं इनके बारे में। हेलो स्टूडेंट, मैं अनूप राय, मेरे YouTube channel Sparkup Classes पर आप सभी लोगों का स्वागत है। बच्चों, आप लोग स्टार्टिंग में तो सुन ही चुके होंगे कि मैं आज bsc nursing और GNM nursing के बीच डिफरेंस बताने वाला हूं। तो चलिए हम लोग मुद्दे की बात करें, यानी उनके डिफरेंस की बात करें। अगर मैं पहला डिफरेंस उनके फुल फॉर्म में बताऊं तो जीएनएम का फुल फॉर्म होता है जनरल nursing ऑफ मिडवाइफ। वहीं अगर bsc nursing का फुल फॉर्म देखें तो bachelor in science in nursing. ये तो फुल फॉर्म हो गया। अब बात करें कि सर इनकी क्या बोलते हैं, इनमें और क्या अंतर है, तो इनमें अंतर यह है कि जो हमारा जीएनएम होता है वो हमारा डिप्लोमा प्रोग्राम होता है, और जो हमारा बेटा bsc nursing होता है वो हमारा बैचलर की डिग्री प्रोग्राम होता है। अब आपके मन में जरूर एक डाउट आया होगा कि सर डिप्लोमा प्रोग्राम क्या होता है और डिग्री प्रोग्राम क्या होता है। तो मैं आपको बता दूं बेटा, डिग्री प्रोग्राम का आपका जो कोर्स होता है ना वो चार साल का या पांच साल का होता है, ठीक है ना। और अगर हम बात करें वहीं की डिप्लोमा प्रोग्राम का तो वो दो साल का या तीन साल का होता है डिप्लोमा प्रोग्राम का कोर्स। तो लेकिन जहां जीएनएम की बात करें तो चूंकि जीएनएम मैंने आपको बताया कि वो डिप्लोमा प्रोग्राम है, तो उसका जो कोर्स है आपका वो साढ़े तीन साल का है, यानी कि तीन साल का आपका पढ़ाई चलेगा, बाकी आपका छह महीना आपका इंटर्नशिप चलेगा, ठीक। और अगर बात करें वहीं पे हम bsc nursing का, तो आपका टोटल चार साल का ये कोर्स होता है। तो आपको ये बात पता चल गया होगा कि bsc nursing हमारा कौन सा प्रोग्राम है बताओ, डिग्री प्रोग्राम है। और अगर हम बात करें वहीं पे जीएनएम का, तो जीएनएम हमारा क्या है बताओ, डिप्लोमा प्रोग्राम है। तो आपको ये डिफरेंस समझ में आ गया होगा। अब अगर हम बात करते हैं इनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, कि जीएनएम करने के लिए और bsc nursing कर, करने के लिए हमारी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या क्या होनी चाहिए। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं कि दोनों को करने के लिए आप बायो से हो और ट्वेल्थ पास आउट होना चाहिए, यानी कि आप बायो के स्टूडेंट होने चाहिए। हाँ, कुछ राज्य ऐसे हैं कि जीएनएम के लिए कोई जरूरी नहीं है कि ट्वेल्थ आप बायो से ही पास आउट हो, अगर आप आर्ट के हो या कॉमर्स से हो तो भी वो जीएनएम में एडमिशन ले लेते हैं। लेकिन वहीं bsc nursing की बात करें तो bsc nursing करने के लिए आपका बायो होना जरूरी है। अगर आप बायो से ट्वेल्थ पास आउट नहीं हो, आप मैथ से हो, कॉमर्स से हो, आर्ट से हो, तो आप bsc nursing नहीं कर सकते हो, चाहे वो किसी भी स्टेट के आप स्टूडेंट हो, यूपी के हो, राजस्थान के हो, बिहार के हो, कहीं के भी हो। तो आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में भी बात तो पता चल ही गया होगा कि आपका ट्वेल्थ पास आउट होना चाहिए, वो भी बायो से, ठीक है ना। बात करें कि सर इसकी एज लिमिट कितनी होनी चाहिए, तो दोनों की जो age limit, minimum age limit है वो सत्रह साल, यानी कि जीएनएम के लिए भी सत्रह साल और क्या बोलते हैं bsc nursing के लिए भी सत्रह साल। सत्रह साल से अगर आप कम हैं तो आप इन दोनों में एडमिशन नहीं ले सकते हो। और अगर मैक्सिमम एज लिमिट की बात करें तो इसका मैक्सिमम एज लिमिट कुछ नहीं है, आप तीस साल चालीस साल कितने भी हो, अगर आपके अंदर पढ़ने की मतलब क्या बोलते हैं क्यूरोसिटी है, अगर आप पढ़ना चाहते हो, लाइफ में कुछ करना चाहते हो, तो आप बिल्कुल bsc nursing और जीएनएम कर सकते हो। हाँ, मिनिमम एज लिमिट सत्रह साल है, ये ध्यान देना, ठीक है ना। अगर हम बात करें कि इसमें सर क्या केवल गर्ल्स एडमिशन ले सकती है, नहीं बच्चों, nursing बेशक है लेकिन बॉयज और गर्ल्स दोनों एडमिशन ले सकते हैं, जीएनएम में भी और bsc nursing में भी।
एक बात और मैं आपको बताऊं कि सर क्या इसके लिए एंट्रेंस एग्जाम देना होता है? हाँ बच्चों, दोनों के लिए एंट्रेंस एग्जाम देना होता है, यानी GNM के लिए भी एंट्रेंस एग्जाम देना होता है और आपका bsc nursing के लिए भी एंट्रेंस एग्जाम देना होता है। लेकिन कुछ राज्य ऐसे हैं जैसे आपका एमपी है, राजस्थान है, पंजाब है, ठीक है, तो ऐसे कुछ राज्य हैं जहां GNM के लिए अगर एंट्रेंस एग्जाम नहीं भी दे रहे हो तो डायरेक्ट एडमिशन हो जाता है। लेकिन bsc nursing के लिए तो एंट्रेंस एग्जाम कंपलसरी है, बिना एंट्रेंस एग्जाम के आप bsc nursing नहीं कर सकते हो। क्या आपको बात समझ में आया? अब अगर बात करें कि nursing कॉलेज में अगर आप कोई प्रोफेसर बनना चाहते हो या आप प्रिंसिपल बनना चाहते हो तो आपको इसके लिए एमएससी nursing करना होगा। अब सवाल मन में यह आया कि क्या सर GNM वाले बच्चे भी जा सकते हैं या केवल bsc nursing वाले बच्चे जा सकते हैं? देखो बच्चों, दोनों के चांसेस है जाने के, ठीक है ना, लेकिन आपको इसके लिए एमएससी nursing करना होगा। अब देखो प्रोसेस क्या है, अगर आप GNM कर रखे हो ना, तो मैंने पहले ही बताया कि GNM साढ़े तीन साल का कोर्स होता है, तो आपको पोस्ट बेसिक nursing का दो साल का और कोर्स करना होगा, यानी साढ़े तीन साल का तो आपने GNM का कोर्स कर रखा है, प्लस दो साल का आपको और कोर्स करना पड़ेगा पोस्ट बेसिक nursing का कोर्स, यानी टोटल साढ़े पाँच साल का। उसके बाद आप एमएससी nursing करोगे, तब जाके आप nursing कॉलेज में प्रिंसिपल या आप क्या बोलते हैं वहां के प्रोफेसर बन पाओगे। वहीं बात करें कि अगर आप bsc nursing अगर कर रखे हो तो bsc nursing के बाद डायरेक्ट आप एमएससी nursing कर लीजिए, उसके बाद आप प्रोफेसर और प्रिंसिपल बन सकते हो। क्या बात समझ में आया? तो आपको ये प्रोसेस समझ आ, समझ में आ गया होगा कि GNM से भी आप प्रोफेसर बन सकते हो, आप bsc nursing से भी प्रोफेसर बन सकते हो, लेकिन bsc nursing के बाद डायरेक्ट एमएससी nursing में एडमिशन होगा और GNM के बाद आपको दो साल का पोस्ट बेसिक nursing का कोर्स भी करना पड़ेगा। तो ये भी आपको समझ में आ गया होगा। अब अगर बात हम वैकेंसी का कर लें और आपने GNM कर रखा है तो आप स्टाफ नर्स का सेकंड ग्रेड का फॉर्म भर सकते हो। इसका क्या बोलते हैं, भर्ती आता है, आप इसमें भर्ती ले सकते हो अगर आपने GNM कर रखा है तो। और अगर आपने bsc nursing कर रखा है तो भी आप इस फॉर्म को भर सकते हो, यानी कि इस भर्ती को ले सकते हो। यानी कि स्टाफ नर्स की जो सेकंड ग्रेड का नौकरी है वो bsc nursing वाले स्टूडेंट और GNM वाले दोनों ले सकते हैं। वहीं बात करें अगर आपने bsc nursing कर रखा है तो आप नॉर्सेट और nursing ऑफिसर इन दोनों भर्ती को आप ले सकते हो, लेकिन इन दोनों भर्ती को GNM वाले स्टूडेंट नहीं ले सकते हैं। हाँ, मैंने देखो कुछ देर पहले क्या बताया कि आपने अगर स्टाफ नर्स का सेकंड ग्रेड का नौकरी लेना है तो bsc nursing वाले ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पे अगर बात करें हम नॉर्सेट का और nursing ऑफिसर का, ठीक है, तो यहाँ पे क्या बोलते हैं GNM वाले स्टूडेंट नहीं ले सकते। तो अगर देखा जाए धीरे धीरे, ठीक है ना, हर मायने में आपका bsc nursing जो है GNM से कहीं ज्यादा अच्छा दिख रहा है, ठीक है ना। ना वैसे तो अपने अपने जगह पे दोनों अच्छा है, चाहे वो मतलब bsc nursing हो या GNM हो, अपने अपने जगह पे दोनों अच्छा है, लेकिन अगर बेटर देखें तो bsc nursing GNM की अपेक्षा काफी बेटर दिख रहा है। और आप तो जानते भी होगे, लेकिन नहीं जानते थे तो मैं इसका बीच में डिफरेंस बता दे रहा हूं। अब अंततः आप जरूर जानना चाहोगे कि सर सैलरी कितना होता है। तो अगर आपने GNM कर रखा है तो आपके एक मंथ का सैलरी चालीस से पचास हजार तक होगा, और अगर आपने bsc nursing कर रखा है तो आपकी सैलरी अस्सी हजार से एक लाख तक हो सकता है, ठीक है ना। तो वो आपके मतलब क्या बोलते हैं क्वालिटी पे, आपकी स्किल पे डिपेंड करता है कि मतलब कितना होगा, लेकिन अस्सी हजार सत्तर हजार तो, तो स्टार्टिंग होगा ही, और एक एक लाख तक चला जाता है, एक लाख बीस बीस हजार तक चला जाता है स्टूडेंट। तो आपको ये पूरी बात आज समझ में आ गया होगा कि GNM और यहाँ पे bsc nursing अगर दोनों में क्या डिफरेंस रहा, तो दोनों की अगर तुलना करें तो आप समझ ही चुके होंगे, ठीक है ना। bsc nursing हर एक मायने में क्या बोलते हैं GNM से काफी बेटर दिख रहा है।
और मैं यही कहूँगा कि दोनों में से अगर आपने कोई भी कोर्स कर रखा है तो ऐसा नहीं है कि आप बाद में बेरोजगार हो जाओगे, आपको कोई रोजगार नहीं मिलेगा। बेटा अगर आपने कर रखा, आपके अंदर स्किल है, तो आप हंड्रेड जान लो आप कभी बेरोजगार नहीं हो सकते हो। जिस इंसान ने मेहनत करके अपने अंदर स्किल डेवलप किया है वो कभी बेरोजगार नहीं हो सकता। बेरोजगार तो वो होता है जो डिग्री तो ले लिया लेकिन नॉलेज उसके पास नहीं है, वो हमेशा बेरोजगार होता है। याद रखना है बेटा, इसीलिए हमेशा सम्मान शिक्षा का होता है, ना कि डिग्री का होता है, ठीक है ना। आपने तो थ्री इडियट मूवी भी देखा होगा, यही बात उसमें वो कहा है, ठीक है ना, कि मतलब क्या बोलते हैं, काबिल बनो, ठीक है ना, काबिलियत तो तुम्हारे पीछे दौड़ेगा, ठीक है। लगभग हमको तो लगता है सभी स्टूडेंट ने उस मूवी को देखा होगा। तो ठीक है बच्चों, ऐसी वीडियो और भी मैं आगे आपके लिए लाता रहूँगा। अगर किसी और भी चीज़ में आपको डिफरेंस चाहिए, जैसे आज मैंने GNM BSc nursing, sorry, जैसे आज हमने GNM nursing और bsc nursing के बीच डिफरेंस बताया, अगर आपको और भी किसी चीज़ में आपको डिफरेंस चाहिए कि सर इसमें और इसमें आप क्या बोलते हैं डिफरेंस बता दीजिए, तो वीडियो मैं पूरा लेके आऊँगा और कम समय में आपको पूरा सोचूंगा कि जल्दी से जल्दी चीज़ें क्लियर कर दूँ। ठीक है स्टूडेंट, तो फिर आज का वीडियो आपको जरूर समझ में आएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।